हेलो वाइज गुडीनी सुषंद्या कैसे हो आप सब आज वोफ आप सब अच्छे होंगे और अपने पड़ाई भी अच्छे से कर रहोंगे तो आजिए आप सब का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सुदाफसिंग एजुकेशन हपता तो वाइज आज हम डिसक करेंगे कि तेर भासा की प्रक्रते भिन होती है जो भी भासा होती है उसकी प्रक्रत क्या अलग होती है परंतुसा मानता हिंदी वासा की प्रक्रत की समन्वे क्या परंतुसा मानता हिंदी वासा की प्रक्रत की समन्वे ने मितत्यों पर विचार किया गया इसमें जो नीचे सिर्फर्ट त्राम पर मीतुंदी हैं एकटूट समंदी होता है में किन चुना ना थेससरे केशन रहें जामेंट को इस बिकीशियम थीरत रिखिए के माइस को मुद्य दूसरी से विंदा मैं सरुची दा-र॥ नहीं किया जा सकता है न एक दूसरे से कैसा अलग नहीं किया जा सकता है विचारों के विना भासा का कोई महतु नहीं है कि जो विचार होते हैं उनके विना भासा का क्या कोई महतु नहीं है विचारों के महद्यम से ही धुन्य उत्पन होती है कि जो विचार होते हैं उनकी साय समिसि Sen तसरी क्या धुन उत्पन होती है और धुनियों से स्पस्पन होते हैं तम यृचार उत्पन होते हैं विचार । मनोश जगत की क्या है बिश्रिष्ता है मनुसी की अतरिक्त अनकिसी भी प्रारी की उनकी अपनी बहां सा तो होती है क्या एक मनुस की अत्रिक्त कोई भी प्राड़ी हो उनकी अपनी भासा मोत tuh होती है पर Nep fui अपने कोई विचार नहीं होती सिसले संसार में इस्थ्राड़ी की भासा का कोई मौ या मूझली नहीं बलावा किसी प्राड़ी कोई भाशा है तो उसका क्या है कोई मूल नहीं है क्यों कि उसमें कोई विचात नहीं होते हैं, इसलिए उस बहक्त का कोई मुल नहीं होता है, अंगला पॉइंट देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है मारा, भासा का एक सांगितिक सादन भासा ही एक मात्र ऐसा सादन है जिसके माद्यम से मनुष समाज की अन सदस्यों के साद कि मनुस समाज की अन जो सदस्यों के साथ अन जो सदस होते हैं उनके साथ अपने भाव पर दस्यित करता है क्या करता है? अपने भाव पर दस्यित करता है आपसे विचार भी मर्स करता है आपस में बात चीत करता है अपनी बात समाज के एक सदस्य दूसरी सदस तक पहुंचाता है जो अपनी बात होती है वो एक मुलब एक व्यक्ति जो है दूसरी व्यक्ति तक पहुंचाता है ठीक है अंगला पॉइंट है हमारा तीसरा वासा का समन्द परंपरा से होता है वासा का समन्द परंपरा से होता है वासा का समन्द समाज की परीवादन होता है, जो मूल रूप होता है, इसमें थोड़ा बात परीवादन कर सकते हैं, परंत इसमें आमुल चूल परवतन या बिलकुल नई भासा का स्रजन एक साथ नहीं कर सकते हैं कि कोई हमलग नई भासा कर सकते हैं ठोड़ा बहुत उसमें बदलाओ कर सकते हैं लेकिन इस को पूरी तरह से यह बदल जाए हो नहीं हो सकता है नहीं वदल सकती है थोड़ा बना हो सकता है अंगला फाइंट सब्सक्राद को ब Buffts एक अर्जित संपति है वांस Ona का बंसान करूं से संबंद नहीं होता है किससे नहीं होता है इससे नहीं होता है बंसान करूं से सिखने का प्रियत्न करता है शुरूया सढ़ी जहां रहता है वह हैं से शीखने का प्रियत शीख लेता है जो लोग उनके बीच में रहते हैं जैसा वारता ब्रड होता है वैसा ही बच्चा सीख लेता है किसी हिंदी वासी वालग को अन किसी वासा को बोलने वाली दंपत के बीच में रखा जाए अगर कोई हिंदी वासी का बालग है ठीके अगर अन कोई वासा बोलता है अगर उनकी वीच में रखा जाए तो बच्चा उनी की वासा सीख लेता है इसी प्रकार केरल में बस जाने वाले हिंदी वासी माता पिता कोई मलब विखती है जो केरल में बस जा मलब रहने लगा तो संतान जो होती है वो केरल में रहकर बहुत अच्छी तरह से मलयालम मासा को बोल और समझ सकते है कि जो केरल वाली जो भासा होती है उसको बहुत अच्छी तरह से बोल और समना सकते है अता हम क्या सकते हैं थेको आंगे के अता कहा जा सकता है कि भासा पैतरक संपती ना होकर एक आर्चित संपती होती है कि भासा पैतरक संपती ना होकर एक आर्चित संपती होती है आगे हम अंगला पॉइंट डिसकस करेंगे वहांसा गसील तथा परिवर्तन सील होती है कि वहांसा कैसी होती है गसील तथा परिवर्तन सील होती है वहांसा इस्थिर नहीं होती है भरन कैसी होती है गसील होती है किसी वहांसा बिसिस के बोलने वाले कोई भी महासा मलब इसे बोली जाया ठीक है बोलने वाले उसमें कम से कम परवर्तन करना जाते है कि जो महासा बोलने वाले होते हैं उसमें कैसे कम से कम परवर्तन करना चाहते हैं फिर भी देश का ददसंपर्ग के अनसार मलत जिस देश में रहती हैं जैसा समय है और जेसे संपर्ख रहती हैं जिन लोगों के और उसी हिसाब से मासा की रूप में परवतन होता रहता है उसी रूप में क्या होता है? मासा की रूप में परवतन होता रहता है मासा का कोई अंतिम शरूप नहीं होता है वांसा का कोई अंतिम शरूप नहीं होता है आज से पचास वर्स पहले की हिंदी और आज की हिंदी में बहुत ही आज की हिंदी में बहुत अंतर देखने को मिलता है कि जो पचास वर्स पहले की जो वांसा थी और जो आज की वांसा है उसमें क्या है बहुत अंतर देखने को मिलता है अंगला पॉइंट है और लास्ट पॉइंट है महासा इस्थूलता से सूचमता और प्रौडता की ओर जाती है महासा इस्थूलता से सूचमता और प्रौडता की ओर जाती है महासा आरम में स्थूल होती है आरम में कैसी होती है, स्थूल होती है, परंत धीरे दीरे होगे सूच बावों, छुटे छुटे बावों तथा विचारों के आधान प्रिदान के लिए अपरोड से प्रोड होती जाती है, अपरोड से कैसी होती है, प्रोड होती जाती है, परंत ये सबी बातें प्रियोग पर काड़ मी निर्वार्स करती हैं प्रियोग और ऐसे जैसे हम किस प्रकार उनका प्रियोग करती थे को थो तो आज के लिए वस इतना ही मिलती बात करना में काड़ कि दौनीवाद तो आप लोग वीडियो पर पहली बार विजिट करने हो तो सस्क्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली सबी वीडियो का आप लोग लाव भी उठा सको और चैनल को सस्क्राइब भी कीजिए और लाइक भी कीजिए और सेयर भी कीजिए ताकि सही पर से चुपा इसका ल झाल झाल